नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर स्वापनिल सागर जैन निरामय होमियोपैथी के अपने यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूं कोई भी रोग हो आप किसी हूमियोपैथिक डॉक्टर से अपना ट्रीटमेंट जब कराएं तो बीमारी कितनी पुरानी है ये सोच के उस हूमियोपैतिक डॉक्टर के पास आप जाना नहीं तो होता क्या है कि आप 15 साल पुरानी बीमारी लेके डॉक्टर साहब के पास पहुँचते हैं और डॉक्टर साहब से जादू की उम्मीद करते हैं चमतकार की उम्मीद करते हैं दॉक्टर साहब इस 15 साल पुरानी बीमारी को 15 दिन और महीने बर में ठीक कर देंगे, असंभव है, impossible है, होमियोपेथी फिर ट्रीटमेंट आप लोही मत, जिस व्यक्ति के पास धैर या नहीं है, बीमारी को ठीक होने का, उस व्यक्ति को होमियोपेथी ट्रीटमेंट लेना ही नहीं चाहिए, यह सबसे बड़ी समस्या है, फिर बाद में होता गया है कि मरीज डॉक्टर से फिर यही कहता है कि डॉक्टर आप 6 महीने हो गए, हमें तो अभी 50% रिलीफ मिला है, बहुत जादा मिल गया 6 महीने में 50%, अगर 15 साल पुरानी बीमारी है और 6 महीने में डॉक् पेट इन दवाओं को खाएं, जिन दवाओं को दिन में किवल एक बार खाना है, उन्हें सुभे खाली पेट खा लेना चाहिए, मुह में अच्छे से कुला करके, गारगल्स करके, मुह को साफ कर लेना चाहिए, और उसके बाद हमें होमियोपैथिक दवाई खा लेना चाहि या फिर दो से धाई घंटे बाद ही खाएं और उस इस्थिती में भी हमारे मुह में किसी भी वस्तू का किसी भी चीज का स्वाद नहीं होना चाहिए नहीं हमारे मुह में किसी भी चीज की गंद होना चाहिए जिससे कि ये होमियोपैथिक दवाएं हमारे शरीर पर बहुत किसी भी चीज का स्वाद या किसी भी चीज की स्मेल ना हो अब बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि हम कच्छा प्याज खा सकते हैं या अदरक खा सकते हैं या हींग खा सकते हैं या एलाईची खा सकते हैं या नहीं बिलकुल आप इन चीजों का इस्तेमाल कर सकते हैं इनमें से किसी भी वस्तू का किसी भी चीज का स्वाद आपके मुह में ना हो यानि कि जब भी आप इने खाएं तो इनके खाने से या तो आदे गंटे पहले होमियोपैथिक दवा खा लें या फिर इने खाने के दो ड़ाई गंटे बाद जब कि आपने मुह में अच्छे से आरगल्स कर लिये हों तब इन होमियोपैथिक दवाओं को खाएं तो आपको हमेशा होमियोपैथिक के सबसे अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे लोग गलती यही कर देते हैं कि वो प्याज खाना छोड़ देते हैं कच्छा प्याज लहसों अद्रा खींग सब खाना लेकिन फिर भी उनको मुह में सफाई ना होने के कारण होमियोपैथिक दवाओं का अच्छा रिजल्ट देखने को नहीं मिलता है यह होमियोपैथिक दवाएं आपको किसी भी ऑनलाइन फार्मेसी पर या आपके घर के नजदी किसी भी होमियोपैथिक मेडिकल स्टोर पर बड़ी ही आसानी से उपलब्द हो जाएंगी यह दवाएं हर होमियोपैथिक फार्मेसी पर उपलब्द होती हैं हर ओनलाइन फार्मेसी पर उपलब्द होती हैं इसलिए आप वहां से इन दवाओं को प्राप्त कर सकते हैं निरामय होमियोपैथि क्लीनिक से ना ही किसी मरी चीज को कोई दवा बेची जाती है और ना ही कोई दवा भेजी जाती है इसलिए अपने नजदी की होमियोपेथिक मेडिकल स्टोर या ओनलाइन फार्मेसी से ही इन दवाओं को प्राप्त करें